गुड मॉर्निंग बेटा। आज हम हिंदी व्याकरण में प्रतिवेदन के विषय में जानेंगे कि प्रतिवेदन क्या होता है। प्रतिवेदन को हम रिपोर्ट भी कहते हैं। भूत अथवा वर्तमान की विशेष घटना, प्रसंग या विषय के प्रमुख कार्यों के क्रमबद्ध और संक्षिप्त विवरण को प्रतिवेदन कहते हैं। अर्थात वह घटनाएँ जो भूतकाल में घटी हों या वर्तमान में घटी हों, उन घटनाओं के जो मुख्य कार्य होते हैं उनके विषय में बताना ही प्रतिवेदन है। दूसरे शब्दों में, वह लिखित सामग्री जो किसी घटना, कार्य योजना, समारोह आदि के बारे में प्रत्यक्ष देखकर या छानबीन करके तैयार की गई हो, प्रतिवेदन या रिपोर्ट कहलाती है। यह अति संक्षिप्त किंतु काफ़ी सारगर्भित रचना होती है, जिसे पढ़कर या सुनकर उस घटना या अन्य कार्रवाई के बारे में वस्तुपरक जानकारी मिल जाती है। अर्थात जो हम प्रतिवेदन लिखते हैं वो प्रतिवेदन काफ़ी संक्षिप्त होता है लेकिन सारगर्भित होता है, यानी उसे आसानी से समझा जा सकता है कि जिस विषय पर वो लिखा गया है कि उस विषय के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें पूरी हुई थी, वो हम आसानी से समझ सकते हैं प्रतिवेदन के अंतर्गत। प्रतिवेदन अंग्रेजी के रिपोर्ट शब्द के अर्थ में प्रयुक्त होता है। समाचार पत्र के लिए किसी घटना अथवा दुर्घटना का विवरण रिपोर्ट या प्रतिवेदन है। किसी सामाजिक अथवा सांस्कृतिक कार्यक्रम के विवरण को भी प्रतिवेदन कहा जाता है। थाने में किसी दुर्घटना, अपराध की शिकायत या रिपोर्ट के लिए प्रतिवेदन कक्ष बने होते हैं। इन स्थितियों में प्रतिवेदन से विवरण, सूचना, समाचार अथवा शिकायतें आदि अर्थ लिए जाते हैं। प्रतिवेदन का एक विशेष अर्थ भी है। किसी कार्य योजना, परियोजना, समस्या आदि पर किसी उच्च अधिकारी द्वारा नियुक्त समिति प्रतिवेदन प्रस्तुत करती है, जिसमें उस योजना या समस्या का विस्तृत ब्यौरा प्रस्तुत किया जाता है। यह विवरण गहन पूछताछ तथा छानबीन पर आधारित होता है। अच्छे प्रतिवेदन में घटना, समस्या आदि से संबद्ध तथ्यों का प्रामाणिक तथा निष्पक्ष विवरण होता है। संक्षिप्तता तथा स्पष्टता प्रतिवेदन के अनिवार्य गुण हैं। कहने का तात्पर्य क्या हुआ? कहने का तात्पर्य हुआ प्रतिवेदन बहुत से विषयों पर लिखा जा सकता है, अलग-अलग विषयों पर लिखा जा सकता है। जैसे कि बताया गया कि अगर सामाजिक या सांस्कृतिक कार्यक्रमों का के ऊपर रिपोर्ट तैयार की जाए तो वो सामाजिक या सांस्कृतिक प्रतिवेदन हो जाता है। किसी दुर्घटना के लिए भी समाचार पत्र प्रतिवेदन लिखते हैं। इसके अलावा थाने में भी शिकायत के तौर पर प्रतिवेदन दिए जाते हैं और कभी किसी चीज़ की छानबीन करने के लिए, किसी केस का बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए भी प्रतिवेदन तैयार किए जाते हैं।
प्रतिवेदन लिखने के लिए निम्नलिखित बातों पर विशेष ध्यान देना चाहिए। जैसे प्रतिवेदन संक्षिप्त हो, यानी छोटा होना चाहिए, ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए। घटना या किसी कार्रवाई की मुख्य बातें प्रतिवेदन में अवश्य लिखी जानी चाहिए, यानी जिस घटना के बारे में हम प्रतिवेदन तैयार कर रहे हैं उस घटना की सभी बातें यानी मुख्य मुख्य जो बातें हैं वो प्रतिवेदन में आ जानी चाहिए। प्रतिवेदन की भाषा सरल होनी चाहिए और शैली सुस्पष्ट होनी चाहिए, यानी उसको जो लिखने का ढंग है वो ऐसा होना चाहिए जो आराम से स्पष्ट हो सके। विवरण क्रमिक रूप से हो, यानी जो भी हम उसमें बातें लिख रहे हैं वो क्रम से हो, आगे पीछे ना हो करके क्रम से होने चाहिए। पुनरुक्ति दोष नहीं हो, यानी एक ही बात को दोबारा ना दोहराया गया हो। इसके लिए एक सटीक शीर्षक जरूर हो और जो भी हम प्रतिवेदन तैयार करेंगे उस प्रतिवेदन का एक अच्छा शीर्षक जरूर होना चाहिए। प्रतिवेदन में निम्नलिखित विशेषताएं हैं। पहली, प्रतिवेदन में किसी घटना या प्रसंग की मुख्य मुख्य बातें लिखी जाती हैं। दूसरा, प्रतिवेदन में बातें एक क्रम में लिखी जाती हैं, यानी सिलसिलेवार लिखी होनी चाहिए। थर्ड, प्रतिवेदन संक्षेप में लिखा जाता है, बातें विस्तार में नहीं, संक्षेप में लिखी जाती हैं। क्लियर? फोर्थ, प्रतिवेदन ऐसा हो जिसकी सारी बातें सरल और स्पष्ट हों, उनको समझने में सिर दर्द ना हो, कहने का तात्पर्य वह आसानी से पढ़ने वाले को समझ में आ जाए। उनका एक ही अर्थ हो, निष्कर्ष हो। स्पष्टता एक अच्छे प्रतिवेदन की सबसे बड़ी विशेषता है। प्रतिवेदन सच्ची बातों का विवरण होता है, इसमें पक्षपात, कल्पना और भावना के लिए स्थान नहीं है। अर्थात जो भी हम प्रतिवेदन तैयार करते हैं वो सच्ची बातों का ही विवरण होता है, यानी जो बातें घटित हुई हैं वह बातें उसमें लिखी जाती हैं, इसलिए पक्षपात नहीं होना चाहिए, इसमें हमें कल्पना का सहारा नहीं लेना है और इसमें भावनाओं के लिए भी कोई स्थान नहीं होता कि हमारी भावनाएँ तो ऐसा लिखने के लिए मना कर रही हैं तो हम ना लिखें, ऐसा नहीं है। जो बात है वो हमें लिखनी है। प्रतिवेदन में लेखक या प्रतिवेदक की प्रतिक्रिया या धारणा व्यक्त नहीं की जाती, उसमें ऐसी कोई बात नहीं कही जाए जिससे भ्रम पैदा हो। प्रतिवेदन की भाषा साहित्यिक नहीं होती, यह सरल और रोचक होती है। प्रतिवेदन किसी घटना या विषय की साफ और सजीव तस्वीर सुनने या पढ़ने वाले के मन पर खींच देता है। अब हम प्रतिवेदन लिखते क्यों हैं, प्रतिवेदन का क्या उद्देश्य होता है? ठीक है, प्रतिवेदन का उद्देश्य बीते हुए समय के विशेष अनुभवों को संक्षिप्त संग्रह करना है, ताकि आगे किसी तरह की भूल या भ्रम न होने पाए। प्रतिवेदन में उसी कठोर सत्य की चर्चा रहती है जिसका अच्छा या बुरा अनुभव हुआ है। प्रतिवेदन का दूसरा लक्ष्य भूतकाल को वर्तमान से जोड़ना भी है।
भूत की भूल से लाभ उठाकर वर्तमान को सुधारना उसका मुख्य प्रयोजन है, किंतु प्रतिवेदन डायरी या दैनंदिनी नहीं है। प्रतिवेदन में यथार्थ की तस्वीर रहती है और डायरी में यथार्थ के साथ लेखक की भावना, कल्पना और प्रतिक्रिया भी व्यक्त होती है। दोनों में यह स्पष्ट भेद है। अब आते हैं प्रतिदेव प्रतिवेदन के प्रकार कि प्रतिवेदन कितने प्रकार के होते हैं। मनुष्य की जीवन बहुरंगी है, उसमें अनेक घटनाएँ नित्य घटती रहती हैं और अच्छे बुरे कार्य होते रहते हैं। प्रतिवेदन में सभी प्रकार के प्रसंगों और कार्यों को स्थान दिया जाता है। सरकारी या गैर सरकारी कर्मचारी समय समय किसी कार्य या घटना का प्रतिवेदन अपने से बड़े अफसर को देते रहते हैं। समार, समाचार पत्रों के संवाददाता भी प्रधान संपादक को प्रतिवेदन लिखकर भेजते रहते हैं। यानी कि समाज में अलग अलग तरीके के लोग हैं, सभी लोगों के अलग अलग कार्य हैं और उन्हीं कार्यों के अंतर्गत लोग अपने प्रतिवेदन भी भेजते हैं। जैसे स्कूल के प्रधानाध्यापक भी शिक्षा पदाधिकारियों को अपने स्कूल के संबंध में प्रतिवेदन लिखकर भेजते हैं। गाँव का मुखिया अपने गाँव का प्रतिवेदन सरकार को भेजता है। किसी संस्था का मंत्री भी उसका वार्षिक या अर्धवार्षिक प्रतिवेदन सभा में सुनाता है। इस प्रकार स्पष्ट है कि सामाजिक और सरकारी जीवन में प्रतिवेदन का महत्व और मूल्य दिन दिन बढ़ता जा रहा है। इन्हीं सब आधारों पर प्रतिवेदन के तीन प्रकार हैं। ठीक है? कौन से कौन से? पहला है व्यक्तिगत प्रतिवेदन, दूसरा है संगठनात्मक प्रतिवेदन और तीसरा है विवरणात्मक प्रतिवेदन। तो सबसे पहले व्यक्तिगत प्रतिवेदन क्या होते हैं? इस प्रकार के प्रतिवेदन में व्यक्ति अपने जीवन के किसी संबंध में अथवा विद्यार्थी जीवन पर प्रतिवेदन लिख सकता है। इसमें व्यक्तिगत बातों का उल्लेख अधिक रहता है। यह प्रतिवेदन कभी-कभी डायरी का भी रूप ले लेता है। यह प्रतिवेदन का आदर्श रूप नहीं है। इसका एक उदाहरण है। सबसे पहले प्रतिवेदन में डेट, उसके बाद हम नीचे से लिखना शुरू करते हैं। सुबह पाँच बजे उठा, क्रियाक्रम कर छः बजे पढ़ने बैठा, अचानक सिर में दर्द हुआ, बिस्तर पर लेट गया, आँखें बंद कर ली, फिर मुझे नींद आ गई। एक घंटे बाद जागा पर दर्द बना रहा, फिर डॉक्टर के पास गया, दवा लेकर घर लौटा, दवा खाकर फिर लेट गया, दर्द दूर हो गया। दस बजे भोजन किया और स्कूल के लिए चल पड़ा। बारह बजे दोपहर में सिर दर्द शुरू हुआ, छुट्टी लेकर घर लौट आया, सारा दिन इसी प्रकार कटा। तो ये होते हैं व्यक्तिगत प्रतिवेदन। ये हमें कहीं कहीं डायरी का ही रूप लगते हैं, इसीलिए इसको एक आदर्श रूप नहीं माना जाता।
दूसरा है संगठनात्मक प्रतिवेदन। इस प्रकार के प्रतिवेदन में किसी संस्था, सभा, बैठक इत्यादि का विवरण दिया जाता है। यहाँ प्रतिवेदक अपने बारे में कुछ ना कहकर सारी बातें संगठन या संस्था के संबंध में लिखता है, ठीक है ना। यानी कि इस प्रकार के प्रतिवेदन किसी संगठन के लिए होते हैं। जैसे कि कोई संगठन है, किसी चीज़ के लिए कार्य करता है, मान लीजिए कि समाज सेवा के लिए कोई संगठन रचा गया है, वो समाज सेवा के कार्य करता है, तो उन्होंने कोई समाज सेवा का कोई ऐसा कार्य किया जैसे कि उन्होंने जो बेसहारा लड़कियाँ हैं उनकी शादी करवाई, ठीक है, जो अनाथ आश्रम में लड़कियाँ थी उनकी शादी करवाई, तो उसके ऊपर प्रतिवेदन तैयार होगा। क्लियर? तो ये यह प्रतिवेदन मासिक, त्रैमासिक, अर्धवार्षिक और वार्षिक भी हो सकता है। मासिक यानी महीने में एक बार लिखा जा सकता है, त्रैमासिक तीन महीने में एक बार लिखा जा सकता है, अर्धवार्षिक यानी छः महीने में और वार्षिक यानी एक साल में। जैसे एक स्कूल में वार्षिकोत्सव मनाया गया, ठीक है, तो साल में एक बार मनता है वार्षिकोत्सव, ठीक है ना। तो इस अवसर पर प्रधानाध्यापक ने निम्नलिखित प्रतिवेदन पढ़कर सुनाया। जैसे वार्षिक उत्सव में प्रतिवेदन पढ़ा प्रधानाचार्य ने, तो क्या पढ़ा? हमारा स्कूल सन 1930 में स्थापित हुआ था। इस नगर में यह पिछले बासठ वर्षों से शिक्षा का प्रचार करता रहा है। आरंभ में जहाँ पाँच शिक्षक और पचास छात्र थे, वहाँ आज शिक्षकों की संख्या तीस और छात्रों की संख्या सात सौ तक पहुँच गई है। यहाँ कला, वाणिज्य और विज्ञान की शिक्षा दी जाती है। शिक्षकों को समय पर वेतन मिलता है। ये सभी बड़ी निष्ठा से काम करते हैं। स्कूल में सह शिक्षा की भी व्यवस्था है। सह शिक्षा यानी को एजुकेशन। लड़कियों की संख्या ढाई सौ है। इस वर्ष से सिलाई और कताई बुनाई की शिक्षा की भी व्यवस्था की गई है। छात्र इसके महत्व से घरेलू उद्योग धंधों में रुचि ले रहे हैं। इस वर्ष प्रवेशिका परीक्षा में तीस छात्र प्रथम श्रेणी में, बारह द्वितीय श्रेणी में और तीन तृतीय श्रेणी में उत्तीर्ण हुए। इस विवरण से स्पष्ट है कि यह स्कूल हर दिशा में विकास कर रहा है। शिक्षा विभाग के निरीक्षक ने भी इसकी सराहना की है। और फिर लास्ट में दिनांक और प्रधानाचार्य का नाम और उसके बाद नीचे प्रधानाध्यापक। तो इस तरीके से संगठनात्मक प्रतिवेदन लिखे जाते हैं। थर्ड जो हमारा प्रतिवेदन का प्रकार है वो है विवरणात्मक प्रतिवेदन। तो विवरणात्मक प्रतिवेदन क्या होते हैं? किसी कार्य, योजना, घटना अथवा स्थिति का प्रतिवेदन विवरणात्मक प्रतिवेदन कहलाता है। जैसे किसी शिविर के आयोजन का, किसी संस्था की वार्षिक उपलब्धियों का, किसी परिषद के कार्यकलापों आदि का प्रतिवेदन। इस प्रकार के प्रतिवेदन में किसी मेले, यात्रा, पिकनिक, सभा, रैली इत्यादि का विवरण तैयार किया जाता है। प्रतिवेदक को यहाँ बड़ी ईमानदारी से विषय का यथार्थ विवरण देना पड़ता है। इस प्रकार के प्रतिवेदन का एक उदाहरण इस प्रकार है।
ठीक है, जो विवरणात्मक प्रतिवेदन होते हैं यही अधिकांश हमारे पास आते हैं नाइन्थ क्लास में, क्योंकि जैसे इसमें आपके स्कूल में वार्षिकोत्सव हुआ उस पर प्रतिवेदन तैयार कीजिए, है ना, तो आप उसमें बताएँगे कि भाई कौन सी तारीख में आपके यहाँ वार्षिकोत्सव संपन्न हुआ, उसका मुख्य अतिथि कौन थे, उद्घाटन कैसे हुआ, सर्वप्रथम सरस्वती वंदना हुई, उसके बाद फिर जो जो कार्यक्रम हुए, ठीक है, किस कार्यक्रम को दर्शकों ने सबसे ज़्यादा पसंद किया और समापन में प्रधानाचार्य ने विद्यालय के बारे में क्या बोला। तो ये सब छोटी-छोटी बातें जल्दी से छोटी-छोटी पंक्तियों में पूरी करके अपना छोटा सा प्रतिवेदन हम लोग तैयार कर लेते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार के प्रतिवेदन का एक उदाहरण यहाँ पर दिया गया है। जैसे मेले पे प्रतिवेदन लिखना है तो भारत का सबसे बड़ा मेला सोनपुर में हर साल लगता है, इसे हरिहर क्षेत्र का मेला कहते हैं। यह कार्तिक की पूर्णिमा के दो तीन दिन पहले से पंद्रह बीस दिनों तक गंडक और गंगा के संगम पर लगता है। पूर्णिमा के दिन यात्रियों की भारी भीड़ हरिहर नाथ के दर्शन के लिए होती है। इस वर्ष भी मंदिर के सामने दर्शनार्थियों की एक लंबी कतार थी। भीड़ इतनी अधिक थी कि एक लड़का कुचलकर मर गया। फिर भी भीड़ अपनी जगह से हटी नहीं। हरिहर नाथ के दर्शन कर लोग सजी सजाई दुकानों की ओर बढ़े। उनकी सजावट मनमोहक थी। देश भर के व्यापारी आए थे। आसपास के मकानों का किराया अधिक था। अलग-अलग स्थानों पर दुकानें लगाई गई थीं। पशु पक्षियों का जमाव एक स्थान पर था। हाथी, घोड़े, गाय, बैल इत्यादि की खरीदारी हुई। दूसरे स्थान पर साधु संन्यासी अपनी अपनी कुटी में धुनी रमाए थे। तीसरे स्थान पर सर्कस वाले तरह तरह के खेल तमाशे दिखा रहे थे। रात में बिजली की रोशनी में सारा मेला जगमगा रहा था। सारा दृश्य मनमोहक था। पूर्णिमा के दूसरे दिन मैं घर लौट आया। और लास्ट में दिनांक और हमारा नाम। तो ये थे हमारे प्रतिवेदन। तो आज हमने क्या सीखा कि प्रतिवेदन क्या होते हैं, प्रतिवेद एक अच्छा प्रतिवेदन लिखने के लिए किन बातों की आवश्यकता होती है, प्रतिवेदन की विशेषताएँ क्या होती हैं, प्रतिवेदन क्यों लिखा जाता है अर्थात उसका उद्देश्य क्या होता है, और प्रतिवेदन के कितने प्रकार होते हैं।